गुड़ मॉनिंग दोस्तों, कैसे आप सब तो जैसे हमने पिछले टुटोरियल में किया था कि scanner function को कैसे use करते है जो कि हमारा basically क्या होता है एक input function होता है जो कि हम user से input लेने में काम आता है तो आज देखेंगे कि हम कैसे हम एक data type का size निकाले क्योंकि एक data type का size निकालने का मतलब है कि कितना storage मतलब वो memory के अंदर सका storage size है कितना सका storage size है basically जैसे कि हम कहते हैं कि इंग टीजर का storage size क्या है दो बाइट तो आज हम देखेंगे कि उसका storage size क्या है अब बात आती है कि देखें प्रोग्राम बनाना है क्या कि size निकालना है storage size निकालना है हमें एक data type का तो जैसे कि देखें कि पहले तो मैंने अपनी header files include कर ली जो हम basically use करते ह अब इसी language के अंदर एक function होता है एक inbuilt function होता है size of के नाम से ये देखें किस काम आता है वो इसी काम आता है कि जो storage size निकालना है किसी data type का तो उसको हम इस function के help से use करते हैं और इसे निकाल के देते हैं तो देखें हमारी इसकी header file होती है पहले हमें वो include करवानी होती है जिसक कर पाएंगे अब मैं अपना main function जो होता है मैं बना रहा हूँ उसके अंदर मैं लिखोंगा सब कुछ अपना अब बात रही देखें दोस्तों कि कैसे हम इसे use करना है पहली बात मैं आपको यह बता दूँ कि हमारे पास चार टाइप के data types होते हैं basically जो कि आप साथ जानते भ होगा तो इसमें आपको पर चल जाएगा देखें पहला होता है देखें मैं यहीं पर लिख जाता हूँ पहला होता है हमारे पास दोस्तों basic data type जिसके अंदर हम basically integer, float, care और हमारा एक होता है double ठीक है इसके बाद होता है दोस्तों अगर हम कहें तो second है हमारा enum कह सकते हैं या en enumeration, जिसका पूरा नाम होता है enumeration data type ठीक है दोस्तों जिसका keyword हम use करते है enum, enum की help से use होगा, यह क्या होता है जब हमारे tutorials हम आगे बढ़ेंगे तब आपको बता दूगा, क्योंकि अगर अभी आपको बता है तो आप बहुत ज्यादा confused हो दाएंगे, क्योंकि मैंने पहले now derived हमारे होते pointer, array, structure and union ठीक है दोस्तों एक होता है हमारा wide data type यह हमारा होता है fourth हम मान लेते हैं ठीक है, अभी इसका symbol होता है दोस्तों मैं आपको बता दूँ क्या इसका symbol होता है wide आप इससे लिख लीजेगा कहीं पर यह क्या होते हम बाद में करेंगे देरे देरे बेसिक ज हमारे data types है उन पर हम ध्यान देते हैं ठीक है कि हमें इनका क्या निकाल के देना है दोस्तों size देखना है कि memory इसके लिए कितना storage size ले रही है सबसे बड़ा point पहले दोस्तों यह भी देख लीजेगा कि यह किस चीछ पर depend करता है कि integer को कितना size अलोड हुआ है character को कितना हुआ ह वह depend करता है कि आपका कितने bit का processor है अगर आपका 16 bit का processor है तो उसके लिए अलग value हो सकती है अगर आपका 64 bit का है तो उसके लिए अलग हो सकती है मैं यह नहीं किरा कि अलग होगी हो सकती है अलग क्या है कैसे से बनाया गया है system को तो somewhere कहीं नहीं हलका full का difference मिल ही जाता है तो शेटे लिया मैं अगे बढ़ता हूं मैं जिसमें मैंगे एक बाई लिया गॉते । वह इसको मैं तो अब आता कि वनाम दे लिया है ऑग। तो पहले जो screen आएगी, देखिए मैंने screen पर show कर वाल है कि storage size of int data type बताईए मुझे क्या है, देखिए और देखिए value में किस चीज में चाहिए, ये integer value में चाहिए दोस्तों, तो मैं क्या कहूँगा, अब इस function के अंदर मैंने क्या डाल दिया, ये मतलब A किसले डाला है, ताकि size of, जो function यूज हो रहा होगा, compiler को use करना होगा, तब उसको पता चलेगा कि हाँ इसके अंदर तो कोई point ना कोई variable ये data type आना चाहिए, क्योंकि किसका storage size बताना है, यहाँ पर मैंने क्या डाला, A, बही मुझे बताओ, A का storage size क्या है, अब देखिए मैं get ch use करता हूँ पहले, और मैं यहाँ पर लिख दूँ अब मैंने run किया program, देखिए, the size of the integer type is 2, मलग 2 मतलब bytes 2 है, अब ऐसे देखिए दोस्तों क्योंकि देखिए, इस system ने इसको integer को कितना space provide किया, दो byte का, तो यह ध्यान दखिएगा, हो सकता आपके पास इसका, आप अपने इसे program को run करें, उसमें कुछ और भी size आ सकता है, दो size निकालना है, दोस्तों character data type का, तो मैंने फिर से लिख देखिए, storage size of character data type लिख दिया, मैंने ताकि स्क्रेंटों मुझे यह रहे, अब मैंने दोस्तों क्या करना है, फिर से मैंने m% d लगाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे integer format में इसकी value चाहिए, क्योंकि यह जो function होता है, व भी है, बड़ बताएगा तो कि integer format में ही न दोस्तों, इसलिए हमें impression d लगाना पड़ेगा, अब इसके अंदर मैंने क्या डाल देखिए, दोस्तों CH, मुझे character वाले का size बताए, आउटपूट आगे देखिए, दोस्तों इसने बताए है, मुझे किसका size है, 1, थिया दोस्तो अब देखिए, यहां पर कोमा आ गया थे, क्योंकि मैंने इसके आगे यह लगा दिया है, गल्ती से, अब आता है, देखिए, अब किसका size निकालना है, दोस्तों हमें निकालना है, float का, तो फिसे हम लिखे लेंगे printf, उसके अंदर हम कहेंगे भईया, below pass हो गया हमारा, तब of view से, कि कोई कोई से topics आए हुए है, और कितने important है वो, ठीक है, कितने marks में हमें क्या क्या चीज़े cover करनी चाहिए, तो please जिसके पास हो मुझे send करें, मुझे CSC के तो कुछ मिले है, but IT के basically नहीं मिल पा रहे, तो जिसके पास हो दोस्तों, please मुझे send करें, ठीक है दोस्तों, अब मैंने लिख लिए printf के अंदर storage, size of float, data type क्या है हमारे पास, ले लिए मैंने size of, इसके अंदर मैंने डाला fl, ठीक है दोस्तों, अब आजे देखिए, इसका size बता दिया उसने, 4, ठीक है दोस्तों, next फिस से लेते है printf, इसके अंदर मैंने क्या डाला दोस्तों, storage, please आप आपको ये, मतलब वीडियो से अच्छे नहीं लग रहे हैं, तो आप मुझे बताए कि इसके अंदर मैं क्या change करूँ, ताकि मैं उनको और तरिके से modify कर सकूँ, वो चीज़े include कर सकूँ, ताकि ये आपको पसंद आ सके, और बात की बाते रही कि आप में please comment करा करे, ताकि ए अब देखें दोस्तों आउटपुट, ये हो गया आठ, अब जिसने theoretical part किया तो वो समझ जाएगा डबल क्या होता है, डबल हमारा जो होता है ना float, उसका एक range बढ़ा दी जाती है, उसकी एक range की value कहा से कहा तक ले सकता है, होता ही हमारा float ही तरह का, बढ़ी हमारी range बढ़ा दी जाती है इसके अंदर, अब ये हो गया, देखें दोस्तों आज का हमारा program, अब इसके लावा चलो, मैं छोटी सी चीज दिखाता हूँ आपको, कि आप कहेंगे कि ये क्या चीजे थी, क्या अब ज़्यादा समझ में नहीं आई तो, एक छोड़ा से एक experiment करके दिखाता Suppose कीजिए मैंने एक integer की value जो range होती है, माइनस 32767 से plus 32767 होती है, अगर मैं यहाँ पर value लेता हूँ, 32767, ठीक है दोस्तों मैं यहाँ पर value प्रिंट कराता हूँ, यहाँ पर print f, the value of a is लिख दिया मैंने, ठीक है दोस्तों, कॉमा डालके a पास कर दिया, अब देखें क्या आ जाता है, जान दीजेगा, एक नड़ा मैं यहाँ पर डाल दता हूँ, एक नड़ा किया बस, क्यूकि मैंने यहाँ पर d नहीं डाला, इसलिए इसने पर value शो नहीं करी, गल्ती हो जाती है, और इसके बाद आ जाएगी अगली line, मैं दो line छोड़के output दिखा रहा हूँ, चले 3, 2, 7, 6, 7, plus, minus के बीच में होती है, अब मैं इसके अंदर दिखा रहा हूँ, the value of A is M%, D, और मैंने फिर line डाली, next line, next line, next line, 3 line के बाद मैं इसका output दिखा रहा हूँ, और मैंने A को डाल दिया, देखिए output क्या आएगा, output आगए 3, 2, 7, 6, 7, top line को देखिए आप, ठीक है दोस आपने देखा value क्या होगी, minus 3, 2, 7, 6, 8 हो गई, मतलब ये एक garbage value को इसमें ले लिया है, मतलब कि ये इसकी range के अंदर नहीं है, अब मैं यहाँ पे इसको 3, 2, 7, 6, 6 कर दूँगा, देखिए, output क्या दिखाएगा, हमारे पास सही आया, हमारे पास output अब, क्योंकि ये इसकी range क अंदर, plus, minus, 3, 2, 7, 6, 7, और जैसे ही मैं इसको कर दूँगा, 6, 7, 9, 0 ले लिजे, पर इसे मारे पास output देखे क्या आगया, कुछ भी आ सकता है, ये नहीं की minus में तो minus में देखे, output मारे पास बलत आगया, ऐसी हर variable की अपने data types की एक range होती है, जिसके हिसाब से वो चलता है, अगर ज़्यादा डाल दोगे, तो दोस्तों दिक्कत करेगा ही करेगा, इस चीज का आप हमेशा ध्यान दीजेगा, चलिए एक example के तोर पर चीज दो देख लेता, अगर मैं character के अंदर डाल दूँ, A, ऐसे डालते character के अंदर हमेशा A, और A के बाद मैं ये डाल दूँ, हमे चेक करना पड़ेगा, otherwise आप कुछ भी नहीं निकाल सकते थिए, the value of CH is, देखिए, अभी आपको पदा चलेगा कि क्या हुआ, CH is ampersand, क्या लेंगे दोस्तों C, क्योंकि character type का है, comma C, अब output पर जान दीजेगा, error आया, देखा दोस्तों आपने, error आया, character constant must be one of two character long, वो क्या कह है कि एक या दो ही होना चाहिए, undefined symbol C, C लिया है, तो ये गलत हो गया था, हमारे पास, ये देखिए, बात वहीं पर आ जाएगे, कि the character constant must be one or two character long, इसने error क्या दिया, कि सिर्फ एक या दो ही value आ सकती है, ज्यादा नहीं आ सकती, तो ज्यादा डालने की कोशिश करोगे, तो भईया compiler error देगा ही देगा, ठीक है दोस्तों, अब बात आती है कि हमारे पास जो हमारा program है, एक नट उच जाईए, हाँ, ये आगे हम अपने program पे, अब देखते हैं कि कैसे से आगे और करेंगे, हम इसके लावा हम और भी चीज़े डाल सकते हैं, चलिए, next program में, next tutorial में करें आप देखें पिसले tutorial में हमने क्या देखा था कि scan of का use, आज हमने देखा size of का use